Welcome to English Baba channel children. कल हमने एक वीडियो निकाला था तो उसमें हमें सबसे ज्यादा कमेंट्स आए थे, सर प्लीज इस तरह का वीडियो निकालो जिसमें learning विद earning वाला। तो अब हम ऐसा वीडियो निकाल रहा हूं आपके लिए जिसमें अगर आप पढ़ाई कर रहे हो, पढ़ाई भी आपकी चलती रहे और आप कुछ ना कुछ पैसा कमाना शुरू कर दो। लेकिन चिल्ड्रन, मैं इस वीडियो को शुरू करूं उससे पहले मैं दो तीन बातें आपको बताना चाहता हूं। सबसे पहली बात यह है, जो भी मैं इसमें तरीके आपको बताने वाला हूं वो सारे तरीके हवाबाजी वाले नहीं हैं। जैसे आपने वीडियो देखे होंगे, ये वाला ऐप डाउनलोड कर लो, एमपीएल कर लो, ये कर लो, फलाना कर लो, यूट्यूब पे चैनल खोल लो। तो मैं जितने भी तरीके बताने वाला हूं यहाँ पे, ये सारे तरीके बेसिक तरीके हैं, बिल्कुल रियल हैं। अगर आप इनमें से किसी भी तरीके को फॉलो करते हो, हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी लेके देता हूं आप पैसा कमाओगे। पर चिल्ड्रन, आपसे आगे बढ़ने से पहले अगर आपको मेरा ये प्रयास, छोटी सी जो मेरी कोशिश है कि मैं अपने बच्चों को यानी कि आप लोगों को इस तरह की वीडियो सीरीज दूं और बीच-बीच में इस तरह के आइडियाज आप लोगों के साथ शेयर करूं, क्या ये मैं अच्छा कर रहा हूं? अगर मैं अच्छा कर रहा हूं तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि सर आप बहुत अच्छा कर रहे हो और प्लीज सर इस सीरीज को कंटिन्यू रखना और बीच-बीच में इस तरह के वीडियो प्लीज लेके आते रहो। अगर आपको लगता है कि नहीं सर बिल्कुल खराब काम कर रहे हो आप, आपको तो ये काम बिल्कुल बंद कर देना चाहिए, इससे हमें कोई फायदा नहीं है, बिल्कुल नुकसान है, तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि सर आप गलत काम कर रहे हो, खराब है वो भी, ठीक है। तो मैं देखूंगा आपके क्या कमेंट्स मुझे आ रहे हैं। तीसरी और आखिरी बात ये कहूंगा चिल्ड्रन, हम और आप लोग जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, हम कोई अंबानी की औलाद नहीं है, हम कोई टाटा अंबानी, हमारे पेरेंट्स के कोई भाई साहब करोड़ों के ला-, करोड़ों के बिजनेस नहीं चल रहे। अगर हम इस वीडियो को देख रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि हम एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं और हम कहीं ना कहीं कुछ ऐसा करना चाहते हैं जो हम अपने पेरेंट को सपोर्ट कर पाएं और अपने आप को सपोर्ट कर पाएं। तो अगर आप हार्ड वर्क के लिए रेडी हो तभी आप इस वीडियो में आगे बढ़ना। एक चीज और आपको बता दूं, इस वीडियो में बताए हुए तरीके मैंने खुद अपनी लाइफ में फॉलो किए हैं, ठीक है, और मैंने भी उनसे पैसे कमाए हैं। तो चलिए वीडियो को मेरे भाई शु-, शुरू करते हैं। क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, कैसे आप पैसा कमाओगे, पढ़ाई करते हुए आप पैसे कैसे कमा सकते हो, पढ़ाई करते हुए आप पार्ट टाइम जॉब कैसे कर सकते हो, और सबसे ज्यादा आपका जो मैसेज आया था वो आया था अर्निंग वाइल learning, कि हम पैसा कमाएं। तो सबसे पहला जो हमारा जो तरीका आ रहा है, और ये वाली बात मैं आपको ऑलरेडी बता रहा हूँ, इस वीडियो में कोई भी मैं फेक एजेंडा नहीं दूंगा, फेक बात हवाबाजी नहीं करूंगा, कोई सिली टॉक नहीं होगी, केवल रियल जॉब से रिलेटेड बातें बताऊंगा और पैसा गारंटेड है, ठीक है। यहाँ पे मैंने नोट में लिखा है, इनमें से कुछ चीजें मैंने खुद अपनी लाइफ में ट्राई की हैं और उनसे मैंने पैसा कमाया है।
तो पहली जो चीज है जो नंबर वन निकल के आ रही है वो है कुकिंग। I know जैसी मैंने कुकिंग लिखा तो आप कहोगे अबे यार ये भी कोई बात हुई। चिल्ड्रन आप उठा के देख लो भाई सब, जितना मार्जिन इस चीज में है। एमबीए चाय वाला ले लो, आजकल तो एक चाय वाली भी आ गई है भाई साहब। कुकिंग से ज्यादा आप देखना, आपके अड़ोस पड़ोस में एक आदमी समोसा बेच रहा है, कोई बर्गर बेच रहा है, आप कभी उन, आपको लगता होगा यार ये तो रेडी पे खड़ा है, ये तो समोसे बेच रहा है, ये तो दस हजार रुपए कमाता होगा। भाई वो पचास पचास हजार रुपए छाप रहे हैं महीने के। अगर आपको मेरी बात पे ट्रस्ट है तो लाइक they देना, नहीं तो उनसे बात कर लेना अगर कोई आपको बता दे। अच्छा सर हम तो स्टूडेंट हैं, हम कोई रेडी थोड़ी लगा सकते हैं, तो सर हम ऐसे कैसे? नहीं। Number one, homemade food for students employees. आप क्या कर सकते हो, अपनी मम्मी की, दीदी की, बहन की, किसी की भी हेल्प ले सकते हो। हमारे आसपास पढ़ने वाले बहुत सारे बच्चे हैं जो कहीं दूसरी जगह से पढ़ने आए हैं। एक बैंक में अंकल काम कर रहे हैं, बैंक के एम्प्लॉइज हैं, बहुत सारे लोग हैं जिनको घर का खाना चाहिए। वो रोज बाहर खाने जाते हैं होटल पे, लेकिन होटल पे क्या मिलता है? गंदा खाना, ऑयली फूड। तो अगर हम उनके लिए टिफिन सिस्टम स्टार्ट कर पाए, ठीक है, साठ रुपए में टिफिन, एक रोटी सब्जी, थोड़े से चावल, चिल्ड्रन बहुत ज्यादा मार्जिन है। अगर हम साठ रुपए में भी देते हैं जो कि वो इजीली लेंगे, उसमें हमें तीस रुपए पर टिफिन इजीली बच जाता है। और जैसे ही मार्केट में आपका नाम बनता है तो फिर पूछो मत। तो ये जो बिजनेस है ये बहुत ज्यादा मार्जिनेबल है, प्रॉफिट है। इसमें आप किसी की भी मदर की, सिस्टर की, फ्रेंड की हेल्प ले सकते हो। दो तीन फ्रेंड मिलके आपस में स्टार्ट कर सकते हो कि एक फ्रेंड का काम होगा डिलीवरी का, एक फ्रेंड का काम होगा कुकिंग का, एक का होगा ये भी। आप स्कूल से कांटेक्ट कर सकते हो। बहुत सारे स्कूल्स क्या चाहते हैं कि हमको कोई सैंडविच बना के दे दे और हम पचास सैंडविच आपने बना दिए और आपने वो दिया है, उस स्कूल से आपका कॉन्ट्रैक्ट हो गया, तो कुछ भी आप इस तरह का ले सकते हो। दूसरा भाई साहब, इंडिया के अंदर चाय वाला बिजनेस जबरदस्त है, ठीक है, एमबीए चाय वाला है या कोई भी हो। अगर आप अपने सिंपली घर पे चाय बना के उस चाय को गरम गरम डिलीवर कर सकते हो। अब आप कहोगे कि सर वहां पे तो चाय वाले इतनी दुकान खोल के बैठे हैं, वो दस दस रुपए में चाय दे रहे हैं, तो वो हमारी चाय क्यों लेगा? जब आप उनको प्रूव करोगे कि हमारी चाय और दूसरे की चाय में बहुत अंतर है, हम अच्छे दूध में चाय बना रहे हैं, प्रॉपर अदरक पत्ती ये वो, और हमारे यहाँ साफ सफाई का ध्यान रखा जा रहा है, जब वो आपकी चाय एक बार दो बार पियेंगे तो आपको ऑर्डर मिलने लगेंगे, ठीक है। ऑफिसेज वगैरह में आप वहां पे ट्राई कर सकते हो। अब कुकिंग का ही एक और पार्ट आपको बता रहा हूँ चिल्ड्रन, ये मेरे दो तीन फ्रेंड्स ने स्टार्ट भी किया है। मेरी एक फ्रेंड थी ग्रेजुएशन में, वो बहुत पैसा कमा रही, इनफैक्ट अब उनकी शादी हो गई है, अभी भी वो she is making lot of money. आजकल के बच्चों को वो यूट्यूब से देख के या मम्मी से इंस्पायर होके वो लोग केक बनाने लगे हैं, चॉकलेट बनाते हैं घर पे ही, बेकरी के प्रोडक्ट बनाते हैं घर पे, टॉफ़ी बनाते हैं, किसी तरह की मिठाई बनाते हैं। मेरा एक दोस्त है जो कि मैक्सिको में बैठा है, उनकी जो वाइफ है अब जैसे घेवर बना रही है वो इन दिनों, और वहां पे मैक्सिको में वो डिलीवर करेंगे, मतलब पैसा भी उनको मिलेगा उसका।
तो मैंने अभी ग्रेजुएशन वाले फ्रेंड का तो आप ये वाला बिज़नेस भाई कुकिंग से रिलेटेड अगर आप बिज़नेस स्टार्ट करते हो, मैं तुम्हें लिख के दे रहा हूँ कि इसमें फेल नहीं हो गए और बहुत मार्जिन है। लेकिन याद रखना, किसी भी चीज़ में तुम सोचो भाई साहब पहले दिन तुमने शुरू किया और पहले दिन से ही तुम्हें ऑर्डर आना शुरू हो जाएगा, किसी भी चीज़ को सेटल होने में थोड़ा सा समय लगता है। अब आप कहते हो सर समय तो हमारे पास नहीं है, हम तो बस ये चाहते हैं कि पहले दिन से ही काम ऐसा शुरू हो जाए और सर किसी भी तरह का इन्वेस्टमेंट ना करना पड़े। सर बिना पैसा लगाए पैसे कमाना चाहता हूँ हर महीने और किसी तरह का रिस्क ना हो। तो भैया सबसे बड़ा तरीका आज की डेट में जो चल रहा है वो है टीचिंग, पढ़ाना। अब इसमें भी काफी सारे मॉड्यूल्स हैं। सबसे ज्यादा डिमांड में रहता है, डिमांड में था, डिमांड में है और रहेगा। अपने आसपास देखो वन टू फाइव वाले जो बच्चे हैं, class one, class two, class three, class four, class five, हर पेरेंट चाहता है कि मेरे बच्चे को एक अच्छा टीचर आके पढ़ाए। अगर आप क्लास नाइन्थ में हो, टेंथ में हो, इलेवेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो, तो आप इजीली वन टू फाइव को, वन टू एट को इजीली उनके घर जाके पढ़ा सकते हो और आपको चार हजार से छह हजार रुपये महीना, तीन हजार रुपये महीना, मतलब वो डिपेंड करता है कैसी जगह पे जा रहे हो, कितने बच्चों को आप एक घंटे में पढ़ा रहे हो। अगर उनके दो बच्चे हैं तो उन्होंने दोनों के दो दो हजार के हिसाब से आपको चार हजार भी दे दिए, तीन हजार भी दे दिए, तो एक घंटे के तीन हजार रुपये इस एज पे बहुत कर। तो ये बेस्ट मेथड है भैया पैसे कमाने का। सबसे बड़ी बात है, जैसे मैंने अभी कुकिंग वाला बताया था, तो हो सकता है कुछ बच्चों को ये ऐसा लगे अरे सर मम्मी क्या कहेंगी, पागल है क्या, तू ये बना रहा है, तू चाय के लिए कांटेक्ट कर रहा है। तो अगर जिन लोगों को शर्म आती है, वैसे तो मैं आपको बता दूं, अगर मेरी बात अच्छी लगे तो लाइक they देना। मेरे भाई जब हम पैसा कमाते हैं तो कोई भी बिजनेस छोटा या बड़ा नहीं होता, याद रखना, छोटा या बड़ा नहीं होता। और हम हम लोग अंबानी की औलाद नहीं है। तो फिर भी अगर आप रेस्पेक्टेबल करना चाहते हो कि नहीं सर मम्मी क्या कहेंगी, पापा क्या कहेंगे, तो आप भाई टीचिंग लाइन में आ सकते हो। इसमें आपको बहुत जल्दी रिकॉग्निशन मिलेगी। मान के चलो आपने पड़ोस में एक बच्चे को पढ़ाना शुरू किया, दो महीने बाद उसके एग्जाम हुए, उसका रिपोर्ट कार्ड अच्छा आया, उसकी मम्मी ने अपनी सहेली को बताया कि ऐसे ऐसे राहुल आता है हमारे घर पढ़ाता है, बहुत अच्छा रिजल्ट आया। अब उसकी राहुल की उस, उसकी फ्रेंड की, उसकी मम्मी की जो फ्रेंड थी, उन्होंने राहुल आपसे यानी कि दोबारा कॉन्टेक्ट किया, हमारे बच्चों को भी एक घंटा। तो ऐसे करते करते एक साल के अंदर ही आपकी बहुत पॉपुलैरिटी बन जाएगी और हर महीने आपको पे आउट मिलेगा। मतलब किसी भी तरह का कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है, जो आपकी बात हो जाएगी दो हजार, तीन हजार, पांच हजार में, किसी भी तरह का इन्वेस्टमेंट। चलो पूरी बात करूंगा इस छोटे से अपडेट के बाद।
है। कोई क्वेश्चन हो या किसी प्रकार का डाउट, कोई कॉन्सेप्ट ना समझ में आ रहा हो, बोर्ड हो या चाहे जेई नीट, पढ़ाई संबंधित अगर आपके साथ किसी भी प्रकार की समस्याएं आ रही है तो डाउनलोड करें फिलो ऐप को। इस ऐप का डाउनलोड करने के लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, बाकी प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले आपको इस ऐप को डाउनलोड करना होगा एंड उसके बाद फिर आपको अपने नंबर से इसका साइन अप करना होगा। एंड उसके बाद अगर आपको पढ़ाई संबंधित किसी भी प्रकार की समस्याएं आ रही है या फिर कोई क्वेश्चन, कोई सवाल नहीं समझ में आ रहा है तो जस्ट सबसे पहले आपको उस क्वेश्चन का या उस सवाल का फोटो क्लिक करना है एंड उसके बाद उसको अपलोड करना है। मात्र सिक्सटी सेकेंड के अंदर अंदर पूरे क्वेश्चन को सोल्व करके आपको पूरा एक्सप्लेन करके बता दिया जाएगा कि ये क्वेश्चन किस प्रकार कैसे होगा, ठीक है। तो डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है और प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते
चिल्ड्रन, आजकल ये वाला बिजनेस भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। आजकल जो अच्छे अच्छे स्कूल्स में पढ़ रहे हैं, पढ़े लिखे पेरेंट हैं, वो ये चाहते हैं कि हमारे बच्चे का जो ट्यूशन लगा हुआ है वो तो लगा ही हुआ है, ठीक। अब हम ये चाहते हैं कि हमारे स्कूल के बच्चे, हमारे बच्चे को जो हिंदी का होमवर्क मिल रहा है, इंग्लिश का होमवर्क मिल रहा है, मैथ का होमवर्क मिल रहा है, साइंस का होमवर्क मिल रहा है, स्कूल से जो होमवर्क मिल रहा है, मम्मी बिजी है या मम्मी भी वर्किंग है या मम्मी उतनी पढ़ी लिखी नहीं है कि उसका, हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे को बस आप पढ़ाओ मत, बस स्कूल का होमवर्क करवा दो, मैथ्स का, साइंस का, इस, इसलिए हमारे बच्चे को एक घंटा दे दो। तो चिल्ड्रन, आप किसी भी बच्चे की हेल्प कर सकते हो। ये बिल्कुल ट्यूशन की तरह है, ईजिली आपको एक हज़ार से चार हज़ार रुपये महीना आराम से मिल जाएगा, ठीक है। और हर मदर चाहती है कि उसके बच्चे को एक हेल्पिंग हेड मिल जाए और इसी तरह से आपके नए कॉन्टेक्ट्स आपको बने। एक चीज यहाँ पे आगे बढ़ने से पूछ, अगर आप चाहते हो कि सर इस वीडियो का आप पार्ट टू भी प्लीज जरूर लेके आना, जो भी आइडियाज आपके पास आए, ठीक है, तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, sir we want part two also. और सर हमको बहुत मोटिवेशन मिलता है आपकी इस तरह की वीडियो जब आप लेके आ रहे हो, तो कहीं ना कहीं सर हमारे दिमाग में भी नए आइडियाज आ रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट चिल्ड्रन, तीसरा डांस। I know जैसे ही मैंने डांस लिखा तो कुछ बच्चे कहेंगे क्या सर फालतू की बात कर रहे हो, पर भाई साहब आज की डेट में आप किसी भी पेरेंट से बात कर लेना जिसका बच्चा क्लास वन में है, टू में है, थ्री में है, फोर में है, फाइव में है, और जब से डांस इंडिया डांस और इस तरह के शोज बहुत ज्यादा पॉपुलर हो गए हैं, हर पेरेंट ये चाहता है कि मेरा बच्चा पढ़ाई के साथ साथ भैया उसको डांस जरूर आए। और खास तौर से हमारी जो छोटी सिस्टर्स, मतलब आप लोग लड़कियां हैं, वो बहुत अच्छी होती हैं यूजुअली, मैं ये नहीं कह रहा कि बॉयज अच्छे नहीं हैं। तो चिल्ड्रन, अगर आप छोटे बच्चों को डांस सिखा सकते हो, हर पेरेंट चाहता है कि मेरे बच्चे को डांस आए, एटलीस्ट कल्चरल एक्टिविटीज आए, बहुत ज्यादा क्रेज है। हर बच्चा, हर पेरेंट ये चाहता है कि जब मेरा बच्चा मामा की शादी में जाए, किसी फंक्शन में जाए, किटी पार्टी में जाए। और इसमें एक और चीज है, जैसे कुछ बच्चे क्या कहते हैं कि ट्यूशन पढ़ाने में बहुत हेडेक है, उनका सिलेबस करवाना पड़ता है, कॉन्सेप्ट बनाने पड़ते हैं, उनकी कॉपी देखनी पड़ती है, एग्जाम टाइम में ज़्यादा टाइम देना पड़ता है, फिर उनका रिजल्ट अच्छा आ रहा है या नहीं आ रहा। इसमें ना तो भैया कोई कॉपी चेकिंग है, ना इसका कोई सिलेबस है, ना कोई एग्जाम का प्रेशर है कि पेरेंट कह रहा है कि भैया दो घंटे ज़्यादा पढ़ाओ। और जैसे ही आप जब उनको सिखाओगे तो आपकी पॉपुलैरिटी और ज़्यादा बढ़ेगी।
यहाँ पे एक चीज और क्लियर करना चाहता हूँ, अगर आप में से कोई बच्चा ये चाहे कि सर प्लीज आप अपने चैनल English Baba पे हमको कुछ मौका दो, हमें अपनी प्रतिभा दिखाने का, स्किल दिखाने का, क्या अगर आप चाहते हो English Baba पे फीचर होना जिससे आपकी पॉपुलैरिटी बढ़े, तो क्या आप चाहते हो कि मैं कुछ इस तरह का प्लेटफॉर्म आपको प्रोवाइड करूँ? ठीक है, अभी देखो आपसे ये नहीं कहूँगा कि मैं अभी आपको उसका कोई पैसा दूँगा, पर अगर जस्ट फॉर पॉपुलैरिटी, अगर आप चाहते हो कि सर मैं बहुत अच्छा डांस करता हूँ, मैं बहुत अच्छा गाना गाता हूँ, मैं बच्चों को ट्यूशन पढ़ाता हूँ, मेरे ट्यूशन पढ़ाते हुए कि 30 सेकंड की वीडियो आपको भेजूँगा, can you upload it? Yes I will upload it, ठीक है, to just, just to make you famous, ठीक है, बस आपको फेमस करने के लिए। यहाँ पे एक डिस्क्लेमर में एक चीज और कह दूँ, अगर कोई बच्चा ये सोच रहा है कि सर मैं आपको अपने यूट्यूब का लिंक भेजूँगा और आप अपने यूट्यूब का लिंक भेजोगे और हमारे प्रमोशन करोगे, तो चिल्ड्रन मैं उसके लिए अभी से नो कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं कहता कुछ हूँ और बच्चे उसको समझते कुछ है। यहाँ पे मैं आप सबको प्रमोट कर रहा हूँ आपके स्किल के लिए, जिससे आप दो पैसे कमा सको। चिल्ड्रन बहुत बड़ा स्किल है कंप्यूटर स्किल। अगर आप नाइन्थ में हो, टेंथ में हो, इलेवेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो, ट्वेल्थ पास आउट हो, हर पेरेंट ये चाहता है कि उसके बच्चे को कंप्यूटर चलाना आए, उसका बच्चा पेंट कर पाए, उसके बच्चे को टाइपिंग अच्छी से आए, उसका बच्चा एम एस वर्ड पे काम कर पाए, उसका बच्चा स्कूल का प्रोजेक्ट कंप्यूटर पे कर पाए, कैसे प्रिंट आउट करते हैं, कैसे पेंटिंग करते हैं। भाई साहब अगर आप कुछ नहीं कर सकते, अगर आप इस काम में अच्छे हो तो आप बहुत सारे पैसे कमा सकते हो। इसके साथ साथ आपके आसपास जो साइबर कैफे होंगे, जो कंप्यूटर सेंटर होंगे, आप उनमें भी जाके एक घंटा उनसे दे सकते हो। वहाँ जो भैया होंगे उनसे कह सकते हो भैया मुझको ये सारी चीज़ें आती हैं या नहीं भी आती तो मुझको सिखा दो, और मैं आपके ही सेंटर में रोज चार से पाँच दूँगा। चिल्ड्रन वो आपको ईजिली तीन से चार हज़ार रुपये महीने के दे देंगे, ठीक है। तो बहुत बढ़िया काम है ये वाला अगर आप कंप्यूटर स्किल में अच्छे हो। नेक्स्ट, इंग्लिश स्पीकिंग। अगर आपका कम्युनिकेशन ठीक ठाक है, यहाँ पे मैं फ्लुएंट की बात नहीं कर रहा, ठीक ठाक है, तो चिल्ड्रन पेरेंट्स की भरमार है ऐसे टीचर्स के लिए, ऐसे बच्चों के लिए जो उनके बच्चों को इंग्लिश स्पीकिंग या फिर टीएल यानी कि थर्ड लैंग्वेज जैसे फ्रेंच, जर्मन ये सब सिखा सके। चिल्ड्रन इंग्लिश स्पीकिंग हमेशा डिमांड में थी, है और रहेगी। बारह महीने इसके बैच चलते हैं। जैसे यूजुअली आपने देखा होगा cbse एग्जाम है चला है, जब एग्जाम आएगा तो, तो लोग, आ, लोग ट्यूशन पढ़ेंगे, जैसे ही छुट्टी पढ़ेंगे लोग बिल्कुल बंद कर देंगे। लेकिन इंग्लिश स्पीकिंग एक ऐसा वो फील्ड है कि भैया बारह के बारह महीने लोग पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के नाम पर बहुत पैसा खर्च करते हैं। तो इफ यू आर गुड तो आप इसके लिए जा सकते हो। अब टीचिंग में ही थोड़ा सा एक अलग मॉड्यूल है, कमांड ऑन वन सब्जेक्ट। अब आप हो तो टेंथ में हो, आप इलेवेंथ में, ट्वेल्थ में हो या ट्वेल्थ पास आउट हो या ग्रेजुएशन कर रहे हो, आप कह रहे हो सर मैं सारे सब्जेक्ट नहीं पढ़ा सकता, हिंदी, इंग्लिश, मैथ, साइंस, लेकिन मेरा केमिस्ट्री बहुत अच्छा है, मैं नाइन्थ वाले को केमिस्ट्री पढ़ा सकता हूँ सर, इसमें, इसमें मेरी महारत है। सर मैं ना एट्थ वाले को मैथ्स बहुत अच्छा पढ़ा सकता हूँ। सर मुझे और तो कुछ नहीं आता लेकिन मेरी इंग्लिश बहुत बढ़िया है, मैं उसको बेसिक कॉन्सेप्ट करा सकता हूँ।
तो चिल्ड्रन आजकल क्योंकि पढ़े लिखे पेरेंट हैं इन दिनों, अगर अगर आप किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए, जैसे कोई बच्चा नाइन्थ में है उसको पढ़ना है केमिस्ट्री, ठीक है, आप उसको घर जाके उसको केमिस्ट्री पढ़ा सकते हो, फिजिक्स पढ़ा सकते हो और पर आवर भी चार्ज ले सकते हो। आजकल मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स ये वाला काम कर रहे हैं, वो एक घंटे के लिए चार्ज करते हैं, हर घंटे के लिए दो सौ रुपये, एक घंटे के डेढ़ सौ रुपये, तीन सौ रुपये, चार सौ रुपये, वो डिपेंड करता है किस स्टैंडर्ड को आप पढ़ा रहे हो, कैसे आप पढ़ा रहे हो। इसके अलावा जो नेक्स्ट है वो है part time work in cafe या शॉप्स एटसेट्रा। चिल्ड्रन जितने भी आ, अगर आप अमेरिका वगैरह में जाओगे या बेंगलोर वगैरह की साइड देखोगे तो लोग पिज्जा हट पे काम करते हैं और पढ़े लिखे बच्चे, कभी आपको लगे कि गरीब बच्चे, नो, पढ़े लिखी फैमिली, अच्छे जिनके अच्छे वो, बस एक पार्ट टाइम जॉब करने के लिए, अपना खर्चा निकालने के लिए, तो आप कोई भी कैफे, किसी भी शॉप, पिज्जा हट पे, डोमिनोज पे, रेस्टोरेंट पे, लोकल बिजनेस पे, एक चीज याद रखना कि कोई भी काम मेरे भाई छोटा या बड़ा नहीं होता। चिल्ड्रन वीडियो हो रही है बहुत बड़ी, ठीक है, I know अभी मेरे पास और भी आइडियाज हैं, अगर आप कहोगे तो मैं इसका पार्ट टू जरूर लेके आऊंगा। मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा, मेरे ये एफर्ट्स आपके कैसे लगे, प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, मुझे आपका इंतजार रहेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, प्लीज यार एक लाइक कर देना, प्लीज यार एक सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं, सी यू.